सीताराम, आज बहुत समय के बाद मैं यूट्यूब पर अपना वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि कुछ समय से कुछ ज़रूरी कार्यों में फंसा हुआ था। बीच में पंजाब गया था, जहाँ पर कुछ साधकों से मिला और कुछ साधकों के घर जाकर उनकी जो समस्या थी उस समस्या के संदर्भ में कार्य किया गया। पंजाब के पास में हिमाचल में कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध पीठ थी, उन सिद्ध पीठ के भी दर्शन किए, शक्तिपीठ के भी दर्शन किए। माँ चिंतपूर्णी का जो बहुत ही बढ़िया स्थान है, जिनको माँ छिन्नमस्तिका के नाम से भी जाना जाता है, वहाँ पर माँ भगवती के दर्शन किए। बगलामुखी सिद्धपीठ के स्थान पर गए, वहाँ पर भी माँ भगवती के दर्शन किए और वहाँ दोनों जगह पर बहुत अद्भुत दर्शन हुए। उसके बाद चामुंडा शक्तिपीठ पर गए, जहाँ माँ भगवती चामुंडा का बहुत ही तीव्र सानिध्य प्राप्त हुआ। माँ भगवती के बिल्कुल सामने आधे घंटे बैठने का अवसर मिला और यही मेरे जीवन का सबसे बड़ा अवसर था कि माँ भगवती ने मुझे बिल्कुल अपने सामने बिठा दिया और उनकी बहुत बड़ी कृपा मेरे ऊपर हो गई। अब ये जो सानिध्य है वो आपको आपके इष्ट के माध्यम से मिलता है। ये जो प्रेम है वो आपको आपके इष्ट के माध्यम से मिलता है और उसी के संदर्भ में आज मैं आपके सामने बात करने के लिए आया हूँ। आज तीन चीज़ों पर बात करनी है: इष्ट शक्ति, रक्षा शक्ति और कार्य शक्ति। अब ये तीनों चीज क्या है उस विषय में मैं आपको बताने जा रहा हूं। यदि आप साधक हैं और आप साधना मार्ग में आगे बढ़े हुए हैं, आप साधना करते हैं, यदि आप साधक हैं और आप लोगों की समस्याएं भी देखते हैं या लोगों की समस्याओं को दूर करने का प्रयत्न करते हैं, यदि आप साधक हैं और अपने आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करना चाहते हैं, अपने भौतिक जीवन में प्रगति करना चाहते हैं, और यदि आप साधक हैं और आप चाहते हैं कि जीवन में आप एक सही मुकाम को प्राप्त करें या जीवन में सही तरीके से आगे बढ़े, तो क्या करना चाहिए?
बहुत बार साधकों के अंदर कुछ बातों के प्रश्न का जवाब नहीं होता है। वो साधना करते हैं और किए ही जाते हैं, वो मंत्र का जप करते हैं और किए ही जाते हैं। कोई व्यक्ति का काम आ गया तो वो अपने हिसाब से काम करने लगते हैं, काम भी हो जाता है मगर उससे उस साधक को परेशानी होती है। तो अब ऐसी स्थिति में एक साधक को अपने साथ कौन सी कौन सी शक्तियों को रखना चाहिए, या एक साधक को अपनी साधनात्मक जीवन में कौन सी साधनाएं सिद्ध करनी चाहिए, इस विषय में आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं। एक साधक के पास अगर उसको सही दिशा में आगे बढ़ना है या सही दिशा में उसको अगर प्रगति करनी है, या यूं कहे कि एक साधक के रूप में तीन प्रकार की शक्तियां उस साधक के पास होनी अत्यंत आवश्यक है। और ये तीन प्रकार की शक्तियां क्या हैं जे मैं आपको आज बता रहा हूं। इस बात को आप ध्यान से समझिए और फिर उसी दिशा में आगे बढ़िए। सबसे पहली है इष्ट शक्ति। इष्ट शक्ति क्या है? तो प्रत्येक साधक का अपने इष्ट के प्रति जो प्रेम है वही प्रेम उसकी इष्ट शक्ति है। आप सभी को पता है कि आप किसी ना किसी एक देवी देवताओं को मानते हो, किसी कोई एक देवी देवता से प्रेम करते हैं। किसी को माँ भगवती गायत्री से अत्यंत प्रेम है, किसी को माता महाकाली से अत्यंत प्रेम है, किसी को माता महालक्ष्मी से अत्यंत प्रेम है, किसी को भगवान शिव से प्रेम है, किसी को हनुमान जी से प्रेम है, किसी को गणेश जी से प्रेम है। मतलब कि जिस शक्ति के प्रति आपको अनन्य प्रेम है, अनन्य श्रद्धा है और अनन्य विश्वास है, जीवन में जब कोई संकट आता है तब सबसे ज़्यादा आप जिस शक्ति को याद करते हैं वो आपकी इष्ट शक्ति है, वो आपके इष्ट देवता है। और प्रत्येक साधक को अपने एक इष्ट देवता का निर्धारण करना चाहिए और उसी इष्ट देवता को उसको मानना चाहिए, फिर उसको कभी भी भटकाव नहीं करना चाहिए। एक इष्ट देवता की साधना करना, एक इष्ट देवता की सेवा करना और निष्ठापूर्वक एक उस एक ही इष्ट देवता का पूजन आदि प्रक्रिया करना उस व्यक्ति की ऊर्जा को बढ़ाता है। उस साधक का उस इष्ट शक्ति के साथ जो कनेक्शन है, जो बॉन्डिंग है, वो बढ़ता जाता है। और एक समय ऐसा आता है कि उस इष्ट शक्ति के माध्यम से उस साधक को सदैव जीवन में सुख, शांति और समृद्धि प्राप्त होती है।
तो एक बात तय है कि आपके कोई भी एक इष्ट देवता हो सकते हैं, एक से ज़्यादा इष्ट देवता नहीं होते हैं। तो सबसे पहले आपको निर्धारण करना चाहिए कि मेरे इष्ट देवता कौन है, मेरे लिए सबसे उपयुक्त देवता कौन है, वो आप खुद भी निर्धारण कर सकते हो। मैंने बताया ना कि जिसके प्रति आपका सबसे ज़्यादा प्रेम हो, जिसके प्रति आपको अनन्य श्रद्धा और विश्वास हो, वही आपके इष्ट देवता है। जिनके प्रति मतलब सहज भाव से आपको अत्यंत प्रेम हो, जिनके प्रति सहज भाव से जिनकी ओर आप अट्रैक्ट होते हो, वो जो शक्ति है वो आपके इष्ट देवता है। और वो कोई भी हो सकती है, वो पुरुष शक्ति भी हो सकती है, वो स्त्री शक्ति भी हो सकती है। अब एक साधक को क्या करना चाहिए कि उस इष्ट शक्ति का निर्धारण करने के बाद उसकी नियम पूर्वक सेवा करनी है। एक बात याद रखना कि इष्ट शक्ति की केवल और केवल आपको सेवा करनी है। आपको मन से ये नियम बना लेना है, आपको मन से ये सूत्र अपने जीवन में गांठ बांध लेनी है कि मुझे अपने इष्ट देवता की सेवा करनी है, मुझे उनसे कोई कामना नहीं करनी है। आपको अपने इष्ट देवता से कभी कोई कामना नहीं करनी है, मेरी बात को याद रखना। इष्ट देवता को ऊर्जान्वित करना है, इष्ट देवता को बलि देना है, इष्ट देवता को भोग देना है। नारियल की बलि है, नींबू की बलि है, सुपारी की बलि है, जायफल की बलि है, अनेक प्रकार की बलि है। उसमें से इष्ट देवता जिस प्रकार से हैं उस प्रकार की उनको बलि देनी है, उस प्रकार का उनको भोग देना है, मिठाई देनी है, अन्य सभी प्रकार के जो भोग होते हैं वो भोग उन्हें देने हैं। नित्य नियम पूर्वक उनका पंचोपचार या षोडशोपचार पूजन करना है। नैमित्तिक समय जो शुभ मुहूर्त होती है, जो शुभ घड़ियाँ होती है, जो शुभ त्योहार होते हैं, उस दिन उनका विशेष पूजन करना रहता है। आप जो भी जप करते हैं उस जप की ऊर्जा उनको अर्पण करना होता है। जब ये सारे कार्य आप करते हो तो उससे आपके इष्ट देवता को बल मिलेगा, उसके आपके इष्ट देवता को ऊर्जा मिलेगी और वो ज़्यादा ऊर्जान्वित रहेंगे। और जब इष्ट शक्ति ऊर्जान्वित होती है तब वो इष्ट शक्ति अपने साधक के साथ सदैव 24 घंटे हर पल उसके साथ जुड़ी रहती है और उसी के कारण साधक अपने जीवन में आगे बढ़ता है, प्रगति करता है, आध्यात्मिक जीवन में भी प्रगति करता है, भौतिक जीवन में भी प्रगति करता है। मगर याद रखना कि इष्ट शक्ति की सेवा करनी है, उनसे कुछ भी मांगना नहीं है। आपको ये नहीं बोलना है कि हनुमान जी मेरे घर का काम करो, हनुमान जी मेरी मनोकामनाएँ पूर्ण करो, हनुमान जी मुझे सरकारी नौकरी दे दो, हनुमान जी मेरी कर्ज की समस्या दूर कर दो, भगवान भोलेनाथ मुझे सुख और समृद्धि दीजिए।
ऐसी कामना कभी भी अपने इष्ट देवता से नहीं करनी है। मेरे इस बात को गौर से सुनिए, समझिए और याद रखिए, आपके इष्ट देवता केवल और केवल आपकी सेवा के लिए है, आपको उनकी सेवा करनी है। आपके इष्ट देवता की आपको सेवा करनी है, जितनी हो सके, ज़्यादा हो सके, कम हो सके, वो आपके डिपेंड ऊपर डिपेंड करता है, मगर केवल और केवल आपको उनकी सेवा करनी है। उनको प्रसन्न रखना आपका कार्य है, उनसे मांगना आपका कार्य नहीं है। एक साधक के रूप में आपकी इष्ट शक्ति को प्रबल बनाइए, उसको भोग, बलि, उसको नैवेद्य, उसको सभी प्रकार से ऊर्जा देकर उसको तीव्र बनाइए, मगर इष्ट शक्ति से कभी कोई भी चीज मांगनी नहीं है। मेरी ये बात को याद रखना, इसके पीछे के कारण है कि आप अपने इष्ट देवता को ऊर्जा देते हो, बलि देते हो, भोग देते हो और फिर उनके माध्यम से जब आप कार्य करवाते हो तो आपकी जो इष्ट शक्ति है वो डाउन हो जाती है, आपकी जो इष्ट शक्ति है वो निर्बल हो जाती है और फिर वो आपके किसी काम की नहीं रहेगी। फिर उसका और आपका जो कनेक्शन बनना चाहिए वो कनेक्शन नहीं बनेगा। फिर जो आध्यात्मिक प्रगति आपको होनी चाहिए वो नहीं होगी। फिर आपका और इष्ट देवता के प्रति जो एक भाव, जो गहरा भाव बनना चाहिए वो नहीं बन पाता है और इसके कारण इष्ट देवता का आपको कभी साक्षात्कार नहीं होता है। तो आपको अपने इष्ट देवता की सेवा करनी है, इस बात को याद रखिए। अभी क्यों करनी है उसके विषय में आपको आगे बताया जाएगा। इष्ट देवता से कभी खुद के लिए कुछ न मांगिए। दुनिया का कोई भी व्यक्ति आपके पास आए तो उसको भी कभी इष्ट देवता से मांगने के लिए ना बोलिए और ना ही खुद उस व्यक्ति का कार्य अपने इष्ट देवता को सौंपिए। जो इष्ट वे वो आपके माता पिता है, जो इष्ट हैं वो आपके गुरु हैं, जो इष्ट हैं वो आपकी सबसे प्रबल शक्ति है। उस प्रबल शक्ति को ना खुद के काम के लिए उपयोग करिए, ना दूसरों के काम के लिए उपयोग करिए। आपको केवल उनकी सेवा करनी है, इस बात को याद रखना है। आपको यह संकल्प लेना है कि हे इष्ट देवता, मैं केवल और केवल आपकी सेवा करूंगा, निष्ठापूर्वक सेवा करूंगा, क्योंकि मुझे आपके प्रति प्रेम है, क्योंकि मुझे आपके प्रति श्रद्धा है, क्योंकि मुझे आपके प्रति अत्यंत विश्वास है, क्योंकि मुझे आपके प्रति अत्यंत प्रेम है, इसलिए मैं आपकी सेवा करूंगा। बस मैं आपकी सेवा चाहता हूँ। ये भाव अपने इष्ट के प्रति बनाए रखिए।
अब दूसरा, जब मैंने इष्ट शक्ति के बारे में तो बता दिया कि इष्ट शक्ति के साथ क्या व्यवहार आपको करना है और इष्ट शक्ति को कैसे प्रसन्न किया जाए, उसको ऊर्जान्वित कैसे किया जाए, मैंने बताया। धार्मिक अनुष्ठान करते रहिए, कोई छोटे मोटे यज्ञ करते रहिए और उस यज्ञ का जो फल है, जो ऊर्जा है, अपने इष्ट देवता को अर्पण करिए। कोई मंत्र का अनुष्ठान करिए और उस मंत्र की ऊर्जा अपने इष्ट देवता को अर्पण करिए। चंडी पाठ करिए और उस चंडी पाठ का फल अपने इष्ट देवता को अर्पण कीजिए। आपके इष्ट देवता की शक्ति और भी तगड़ी होती जाएगी। आप इसके इष्ट देवता और भी ऊर्जान्वित होते जाएँगे और जब वो ऊर्जान्वित होंगे तो उसका प्रभाव आपके समग्र जीवन पर पड़ेगा। मगर वो प्रभाव अपने आप पड़ना चाहिए, आपको उनसे मांगना नहीं है, इस बात को याद रखना। अब दूसरी बात बता रहा हूं कि एक साधक के रूप में आपके पास इष्ट शक्ति होनी चाहिए और उस इष्ट शक्ति की आपको सेवा करनी है। दूसरी बात है कि एक साधक के रूप में आपके पास रक्षा शक्ति होनी चाहिए। अब ये रक्षा शक्ति क्या है? तो आपको कोई एक साधना, कोई दो साधना, कोई तीन साधना, कोई चार साधना, कोई पांच साधना, वो आपकी इच्छा है कि आपको कितनी साधनाएं सिद्ध करनी है। एक करो, दो करो, तीन करो, पांच करो, आपकी मर्जी है। मगर एक ऐसी साधना सिद्ध करनी है, एक ऐसी शक्ति को सिद्ध करनी है जिसका कार्य केवल और केवल आपका रक्षा करना है। उनसे आपको एक ही वचन लेना है कि हर पल, हर समय, हर घड़ी सभी प्रकार के तंत्र प्रयोगों से, सभी प्रकार की तंत्र बाधाओं से, सभी प्रकार के विघ्न से, सभी प्रकार के संकट से, सभी प्रकार की निष्फलताओं से मेरा रक्षण करो। और ऐसी एक प्रबल रक्षा शक्ति को आपको सिद्ध करना है, उनकी साधना करनी है। भगवान श्री भैरव जी की कोई प्रबल साधना करिए और भगवान भैरव जी की कृपा प्राप्त करिए और फिर उनसे वचन लीजिए, उनसे प्रार्थना करिए कि सदैव मेरे साथ रहिए और मेरी रक्षा करिए। रक्षा शक्ति को भी कार्य के लिए नहीं भेजना है, न खुद के काम के लिए, न दुनिया के काम के लिए। रक्षा शक्ति का कार्य है केवल और केवल आपकी रक्षा करना। वो आपकी रक्षा करेगा हर पल हर समय। अब मैं बताता हूं, सबके मन में यह सवाल होगा कि फिर रक्षा शक्ति को कैसे सिद्ध किया जाए। तो देखिए, आपको आपके गुरु जी के माध्यम से एक मंत्र मिल जाएगा। गुरु जी को बोलिए कि गुरु जी मुझे ऐसी कोई साधना बताइए जो हर पल मेरी रक्षा करे, मेरी रक्षा करे, मेरे परिवार की रक्षा करे, मेरे घर की रक्षा करे, ऐसी कोई साधना गुरुजी मुझे बताइए। तो आपके गुरुदेव के माध्यम से आपको कोई भी एक रक्षा शक्ति की साधना मिलेगी, चाहे वो हनुमान जी की साधना हो, चाहे वो भैरव जी की साधना हो, चाहे वो कोई वीर की साधना हो या अन्य कोई देवी शक्ति की साधना हो।
और जब गुरु के निर्देश अनुसार आप वो साधना करेंगे तो उसके माध्यम से आपके ऊपर एक रक्षा कवच बन जाएगा, आपके साथ एक अदृश्य शक्ति जुड़ जाएगी जो सभी अभिचार से, सभी तंत्र प्रयोग से, सभी विघ्न और बाधाओं से आपका रक्षण करेगा। अगर आपका एक्सीडेंट होने वाला होगा तो उससे आपको बचा लेगा, आपका मार्ग बदल लेगा। अगर आप कहीं फंसने वाले होंगे तो आपको वहां पहुंचने ही नहीं देगा। अगर कहीं पर कोई व्यक्ति आपको फंसाने वाला होगा तो उस व्यक्ति को आपके मार्ग से हटा देगी। यदि आपके ऊपर कोई तंत्र प्रयोग होगा तो वो तंत्र प्रयोग को वो काट देगी। ये है रक्षा शक्ति का प्रभाव जो आपके साथ जुड़ेगी। तो प्रत्येक साधक को अपनी इष्ट शक्ति की सेवा करनी है और दूसरा, प्रत्येक साधक को अपने लिए एक रक्षा शक्ति तैयार करनी है अपने गुरु के माध्यम से। अगर आपके गुरुदेव नहीं है तो आप हमसे संपर्क कर लेना, हम आपको एक प्रबल रक्षा शक्ति को सिद्ध करने की साधना बताएंगे। वो साधना आप करिए, उसके माध्यम से आपके ऊपर एक कवच तैयार होगा, उसके माध्यम से आपके साथ एक शक्ति जुड़ जाएगी जो केवल और केवल आपकी रक्षा का कार्य करेगा। और जब ये साधना आप करोगे तब भी आपको ये संकल्प लेना होता है कि मैं अपने और अपने परिवार की संपूर्ण प्रकार से रक्षा के लिए इस साधना को सिद्ध कर रहा हूँ, इस शक्ति को प्रसन्न कर रहा हूँ। कभी-कभी दो प्रकार से शक्तियाँ प्रसन्न होती हैं, या तो आपकी साधना से प्रसन्न होकर वो अदृश्य रूप से आपके साथ जुड़ जाए, या फिर वो प्रत्यक्ष रूप से आपके सामने आएगी, आपसे आपको वचन देगी कि मैं हर पल हर समय तुम्हारे और तुम्हारे परिवार की रक्षा करूंगा। या फिर स्वप्न के माध्यम से वो आपके सामने प्रकट होगी और वो आपको वचन देगी कि मैं आपकी और आपके परिवार की हर पल हर समय रक्षा करूंगा। तो ये दोनों प्रकार से आपके और आपके परिवार की रक्षा करेगी, इष्ट शक्ति और रक्षा शक्ति। इष्ट शक्ति का कार्य क्या है? कुछ भी नहीं। इष्ट शक्ति की सेवा आपको करनी है, उनको सदैव प्रसन्न रखना है। रक्षा शक्ति आपको सिद्ध करनी है, फिर वो हमेशा आपका रक्षण करेगी और उसका एक ही कार्य है आपकी रक्षा करना। उनका स्मरण कभी भी कोई कार्य के लिए मत करिए, उनको कोई कार्य नहीं करवाना है। उनका स्मरण करो तो यही कर बोलने के लिए करो कि मेरी रक्षा करो, सदैव मेरी रक्षा करो। अब तीसरी शक्ति आती है, इष्ट शक्ति हो गई, रक्षा शक्ति हो गई और तीसरी है कार्य शक्ति। अब ये जो कार्य शक्ति है वो आपके कार्य करेगी, आपकी मनोकामनाओं पूर्ण करने का काम करे, आपकी इच्छाओं को पूर्ण करने का काम करेगी।
आपकी जो मार्ग है, आपका जो जीवन मार्ग है, आपका भौतिक जीवन में जो समस्या है उसको दूर करने का काम करेगी। आपकी भौतिक जीवन में सुख और समृद्धि लाने का कार्य करेगी आपकी कार्य शक्ति। दूसरा व्यक्ति आपके पास आता है तो उसकी समस्या को दूर करने का कार्य करेगी आपकी कार्य शक्ति। अब इसके लिए भी आपको एक, दो या तीन साधनाएं सिद्ध करनी है, क्योंकि कार्य शक्ति अलग-अलग प्रकार की होती है और उनका कार्य भी अलग-अलग प्रकार का होता है। कुछ शक्तियां ऐसी होती है जो सभी प्रकार की चीजों को बंधन में लगा देती है। भूत, प्रेत, देवी देवता, कुल, पितर सबको बंद कर देती है, बांध कर रख देती है, जिससे उस व्यक्ति को जो शक्तियां परेशान करती हैं वो परेशान करना बंद कर देती है। या आपके जीवन में भी अगर कोई पितर, कोई कुल देवी देवता, कोई शक्ति आपको परेशान कर रही है तो ऐसी जो रक्षा शक्ति है उन शक्तियों को बांध देती है कुछ समय के लिए, उसको स्थगित कर देती है, जिससे आपके जीवन में जो कार्य नहीं बन रहे हैं वो कार्य बनना शुरू हो जाते हैं। आपके जीवन में जो परेशानियां हैं वो परेशानियां दूर होना शुरू हो जाता है। तो रक्षा शक्ति, इष्ट शक्ति और तीसरी है कार्य शक्ति। तो कार्य शक्ति भी आपको सिद्ध करना पड़ता है, उसके लिए भी आपको साधना करनी पड़ेगी आपके गुरु के माध्यम से, या आप हमसे संपर्क करेंगे तो हमारे माध्यम से आपको एक कार्य शक्ति के लिए साधना बताई जाएगी। एक, दो या तीन अलग-अलग साधना आपको बताई जाएगी। जब वो साधना आप संपन्न करेंगे तो उस साधना के माध्यम से किसी व्यक्ति की जो समस्या है उसको आप दूर कर सकते हैं, स्वयं की जो समस्या है उसको भी आप दूर कर सकते हैं। ये एक शक्तियों का झुंड है। ये समझ लीजिए कि कार्य शक्ति जो है उसमें शक्तियों का झुंड होता है, उसमें कुछ ऐसी शक्तियां होती है जो आपके वचन से चलती है। आपने उनको सिद्ध करके रखा है इसलिए वो आपके वचन से चलेगी। और साथ में आपने उनको जो वचन दिया है, जो उनको भोग देने के लिए बोला हुआ है, जो उनको बलि देने के लिए बोला हुआ है, तो जब वो उनको भोग और आप बलि देंगे तब वो आपका कार्य करना शुरू कर देगी और वो आपके कार्य को संपन्न करेंगे। और आपके कहने मात्र से दूसरा कोई व्यक्ति होगा तो उसके कार्यों को भी सफल करेगी। तो ये है कार्यशक्ति। अब कार्य शक्ति को आपको कार्य में ही लगाना है, उसको भोग देना है, उसको बल देना है, उसके साथ डील है आपकी, आपने उसके साथ डील किया हुआ है। आप उनको भोग दोगे तो वो कार्य करेंगे, आप उनको बलि दोगे तो वो कार्य करेंगे, आप उनकी इच्छा अनुसार कार्य करेंगे तो वो उनके इच्छा अनुसार जो पूजा आदि लगता है, जो धूप आदि लगता है, वो आप उनको दोगे तो वो आपका कार्य करेगी। और कार्य शक्ति को हमेशा कार्य में लगाना है। अब ये तीन चीजें मैंने क्यों बांटी हैं, तो ये साधकों के भले के लिए बांटी हैं।
आपको एक बात याद रखना है कि ये तीन चीज़ों को अलग अलग वे में मैंने बांटा हुआ है, क्योंकि कार्य शक्ति को आप अपने कार्य में लगाइए, खुद के कार्य करवाइए, दूसरे लोगों को भी कार्य करवाइए। कभी-कभी ऐसा हुआ होता है कि जब आपने कोई शक्ति आपके पास है, जैसे कि आपके पास कोई वीर है और आपने उस वीर को कोई कार्य के लिए भेजा, भोग देकर भेजा, किसी व्यक्ति के पास गया, अब उस व्यक्ति के घर में कोई प्रबल शक्ति है जो मतलब कि आपके वीर को अपने पास रख लेती है, उसको बांध देती है, वो शक्ति आपके पास वापस नहीं आती है। क्योंकि दुनिया में आप ही सबसे बड़े जादूगर हैं ऐसा नहीं है, दुनिया में आपसे सबसे बड़े तांत्रिक हो ऐसा नहीं है, आपसे भी बड़े-बड़े तांत्रिक होते हैं, आपसे भी बड़े-बड़े तगड़े तांत्रिक होते हैं। तब आपकी जब कार्य शक्ति, आपकी जो कार्य शक्ति वो बंद जाएगी वहाँ पर, तो आपके पास वो शक्ति चली जाएगी और वो कार्य भी नहीं होगा। तब क्या करना है? तब आपकी इष्ट शक्ति के माध्यम से आप उस कार्य शक्ति को छुड़ा सकते हो, आपके अधूरे कार्य को पूरा कर सकते हो। मतलब कि जब संकट की घड़ी आती है तब आपकी इष्ट शक्ति कार्य करना शुरू कर देती है। तब तक उसकी सेवा करनी है इष्ट शक्ति की, तब तक किसी कार्य के लिए नहीं भेजना है, और जब जरूरत पड़ेगी तो वो स्वतः ही आपके कार्य के लिए पहुंच जाएगी। ये है इष्ट शक्ति का प्रभाव। कभी-कभी ऐसा होता है कि छोटे-मोटे तंत्र प्रयोग तो है, आपके साथ जो रक्षा शक्ति है उसको झेल लेगी, उसको दूर कर देगी, मगर कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत भयंकर तीव्र मारण प्रयोग आपके ऊपर हो गया या कोई बहुत बड़ा प्रयोग हो गया जहां पर आपकी जो रक्षा शक्ति है वो साइड हो गई या आपकी रक्षा शक्ति उस प्रयोग को नहीं रोक पाई, तब जितने वर्षों तक आपने सेवा किया है, आपने बोल के रखा है ना कि माँ भगवती मैं आपकी सेवा करूंगा, हे भगवान श्री हनुमान जी मैं केवल और केवल आपकी सेवा करूंगा, मैं तो आपका दास हूं, मैं आपका सेवक हूं, जो ये बोल कर रखा हुआ है, जो आपका ये भाव है, जो आपका प्रेम है, और उस प्रेम से जो आपने उनकी सेवा की है, बलि दिया है, भोग दिया है और कभी उनसे कुछ नहीं मांगा है, वो जो आपकी इष्ट शक्ति है उस दिन आपके सामने एक कवच के रूप में खड़ी हो जाएगी और कैसा भी प्रहार है उस प्रहार को खत्म कर देगी। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि इष्ट शक्ति से कभी कोई मांगना नहीं है। जरूरत पड़ने पर वो संपूर्ण रूप से आपका रक्षण करने के लिए सक्षम है, जरूरत पड़ने पर आपके सारे विघ्न और बाधाओं को वो दूर करने के लिए सक्षम है। तो इस तीन चीज़ों को याद रखिए और हमेशा एक साधक के रूप में आपके पास ये तीनों चीज़ें होनी चाहिए। इष्ट शक्ति जिनकी आपको सेवा करनी है, रक्षा शक्ति जो सदैव आपकी रक्षा करेगी, और कार्य शक्ति जिसके माध्यम से आपको खुद के और दुनिया के काम करने हैं। अगर ये तीन चीज़ें आपके पास सही तरीके से है, इष्ट शक्ति की नियम पूर्वक सेवा की है, रक्षा शक्ति की प्रॉपर साधना की है और कार्य शक्ति को सिद्ध करके रखा हुआ है, तो आप एक साधक के रूप में दुनिया में सभी प्रकार के कार्य करने के लिए सक्षम है। फिर आप एक अच्छे साधक के रूप में खुद के और दुनिया के काम करोगे।
और यही एक साधक के पास अर्जित सबसे बड़ी मूड़ी होती है। इसी को सभी साधकों को प्राप्त करने की आवश्यकता है। आप सभी अपने जीवन में प्रगति करो, आध्यात्म में प्रगति करो, ऐसी माँ भगवती से प्रार्थना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, इसको शेयर करिए, आप खुद भी देखिए, दूसरों को भी दिखाइए। हमारे चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। आपके लिए और भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आएंगे। सभी प्रकार की साधनाओं के विषय में आपको पूर्ण और सचोट जानकारी देंगे। भारत में जो भी सिद्ध पीठें हैं, उन सिद्ध पीठों के विषय में भी आपको जल्द ही पूर्ण जानकारी देंगे। भारत का जो आध्यात्म है, भारत का जो तंत्र शास्त्र है, उस तंत्र शास्त्र के जो भी गूढ़ रहस्य हैं, उन रहस्यों को आपके सामने उजागर करेंगे। सीताराम।